हेलो गाइस, तो जैसा कि कल आप लोग देखे थे कि Tally कैसे इंस्टॉल करते हैं, डाउनलोड करते हैं और इंस्टॉल कैसे करते हैं। आज हम ये देखेंगे कि Tally ओपन करने के बाद से उसमें कुछ फंक्शन कैसे हम स्टार्ट करते हैं Tally में काम करना। तो सबसे पहले Tally को ओपन करने का दो तरीका है, या तो यहाँ से आप यहाँ से आप डबल क्लिक कर लीजिए, यहाँ पे माउस का कर्सर ले जाइए, यहाँ डबल क्लिक कर लीजिए, या फिर राइट क्लिक करिए और यहाँ देखिए Tally को शॉर्टकट की से ओपन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, माउस का राइट क्लिक और यहाँ पे प्रॉपर्टी पे जाना पड़ेगा। प्रॉपर्टी पे आ गए, प्रॉपर्टी में यहाँ देखिए शॉर्टकट लिखा है और यहाँ पे हम यहाँ पे हम क्या करते हैं, के प्रेस कर देते हैं और अप्लाई कर देते हैं और कंटिन्यू कर देते हैं और ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे हम अपने सिस्टम में कंट्रोल अल्ट के प्रेस करेंगे तो देखिए Tally आपका खुल के आ जाएगा। कंट्रोल अल्ट के प्रेस करेंगे तो देखिए Tally आपका खुल के आ गया। कंट्रोल अल्ट के प्रेस किया, Tally खुल के आ गया। देखिए दो दो Tally खुल गया, एक को बंद कर देंगे, एक को ओपन कर लेंगे। चलिए जैसे Tally ओपन होके आया, अब Tally में जब इंटर करना होगा तो हमें सबसे पहले डब्लू प्रेस करना होगा। डब्लू प्रेस करके अल्ट डब्लू प्रेस करना होगा। अल्ट डब्लू प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वर्किंग एजुकेशनल मोड पे आ जाएगा। यहाँ पे अल्ट डब्लू प्रेस किया, देखिए आपका क्या हो गया, कंपनी इन्फो खुल के आ गया। कंपनी इन्फो आने के बाद से आपको सबसे पहले अपने Tally का इंटरफेस को देखना है कि Tally का इंटरफेस दो होता है, एक गेटवे ऑफ Tally और एक कंपनी इन्फो। यहाँ पे कंपनी इन्फो से ही आपका क्या होता है, पहला स्टेप शुरू होता है कि आपकी कंपनी कौन सी कंपनी बनानी है, कौन सी कंपनी का क्या करना है। उसमें कंपनी पहला मतलब शुरुआती सबसे पहला आपके बिजनेस का पहला जो कंपनी बनेगा यहीं से बनेगा। अकाउंटिंग से रिलेटेड जो भी डेटा एंट्री आपको करना है, जो भी आपका अकाउंटिंग का काम करना है, वो सारे चीज़ का काम यहाँ से स्टार्ट होगा। तो आइए सबसे पहले ये ना खोल के सबसे पहले हम आपको एफ ट्वेल्व पे ले चलते हैं, कॉन्फ़िगरेशन पे ले आते हैं। कॉन्फ़िगरेशन पे आने के बाद यहाँ आप देखेंगे तो अलग-अलग सारी चीज़ें यहाँ पे दिया है, जिसमें जनरल को ओपन करते हैं। किसको, जनरल को। तो देखिए यहाँ पे लिखा है अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी। यहाँ पे जो सार्स का मतलब होता है South Asian Association for Regional Cooperation. क्या होता है, South Asian Association for Regional Cooperation. ये क्या है कि आपके आठ देशों को मिला के एक एसोसिएशन बनाया गया है, जिसमें हम एक दूसरे देश का अपना काम इसमें कर सकते हैं, जिसमें देश का नाम है India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Bhutan and Maldives. इसके बाद से आप यहाँ देखेंगे नेमिंग स्टाइल में नेम ओनली आएगा, नेम ओनली आएगा। यहाँ पे देखिए डेट में डेट का फॉर्मेट कैसे रहेगा, पहले डेट रहेगा, फिर मंथ रहेगा, फिर ईयर रहेगा। आप यहाँ से चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, डेट मंथ ईयर में चेंज कर सकते हैं। ये हो गया। और इसके बाद से हम कंट्रोल ए करके इसको हटा देते हैं। अब देखिए स्केप कर लेंगे।
अब यहाँ पे एक चीज़ और गौर करिएगा, सबसे पहले अभी हम अंदर ना जाके बाहर बाहर पहले इसको समझते हैं। इसमें एक चीज़ ये गौर करिए, यहाँ देखिए ये जो ये बटन किसको क्या बोलते हैं, मिनिमाइज। ये क्या होता है, मैक्सिमाइज। और यहाँ पे देखिए ये क्लोज बटन। तो आपको मैं बता दूं कि Tally में क्लोज बटन वर्क नहीं करता है, Tally में क्लोज बटन वर्क नहीं करता है। तो Tally में क्लोज बटन वर्क नहीं करता है तो इसको कट करने के लिए क्या करना पड़ेगा या क्लोज करने के लिए तो क्यू बटन प्रेस करना पड़ेगा। क्या, क्यू, क्यू का मतलब क्विट। तो यहाँ पे यस कर देंगे तो क्विट हो जाएगा। देखिए तो आज के पार्ट में बस इतना ही। आगे के पार्ट में हम कंपनी क्रिएट करेंगे और उसके, उसके ऊपर काम करेंगे। Thank you so much.